Hello everyone, welcome back to my channel skillark. मैं हूं प्रियंका और जो आज की हमारी क्लास रहेगी, इस क्लास में exercise 13.1 के आगे के जो क्वेश्चंस हैं उनको हम कंटिन्यू करेंगे। जो पिछली क्लास थी उसमें हमने दो क्वेश्चन कंप्लीट किए थे, क्वेश्चन नंबर 21 और 22। तो 22 तक के जो क्वेश्चन थे हमारे, क्वेश्चन नंबर 1 से लेके 22 तक के ऑलमोस्ट सेम टाइप के क्वेश्चन थे, उनमें आपको लिमिट फाइंड करनी थी, ठीक है, सिंपल से क्वेश्चन थे। लेकिन अब यहाँ पर जो आगे के क्वेश्चन हम करेंगे ये थोड़े से डिफरेंट होने वाले हैं, ठीक है। इसीलिए मैंने सोचा कि ये जो डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन है इनको एक नए वीडियो से, एक नई क्लास से हम स्टार्ट करते हैं। सो, अभी तक क्या होता था, हमको लिमिट फाइंड करनी होती थी, लिमिट एक्सटेंडिंग टू जीरो या लिमिट एक्सटेंडिंग टू वन और फंक्शन। तो हम क्या करते थे, सबसे पहले देख लेते थे फंक्शन हमको दिया ही रहता था सीधा सीधा, तो फंक्शन में हम वो पुटअप करके देख लेते थे और अगर कोई भी जीरो पॉइंट जीरो या फिर कोई इस तरह का फॉर्म आता था तो आगे सॉल्व करते थे, अदरवाइज वही हमारी लिमिट हो जाती थी, ठीक है। लेकिन अब जो आगे के क्वेश्चन है ये थोड़े से डिफरेंट होने वाले हैं। बाकी पिछला वीडियो नहीं देखा है तो ऊपर आपको लिंक मिल जाएगी, ऊपर से लिंक नहीं मिलती है तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप देख लीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वो सारे चैप्टर्स की playlist की लिंक है जो अभी तक हमारे कंप्लीट हो गए हैं, ठीक है। तो चलिए फिर क्लास स्टार्ट करते हैं। सो, सबसे पहले हमने लिया है exercise 13.1 का क्वेश्चन नंबर 23। तो कोई घबराने वाली बात नहीं है। जनरली क्या होता है कि जैसे इस तरह का फंक्शन देखते हैं हम और हमको ये लगता है कि ये किस तरह से सॉल्व होगा, और कई स्टूडेंट ऐसे भी होते हैं जो छोड़ भी देते हैं, लेकिन छोड़ना नहीं है, बहुत ही सिंपल सी चीज़ है, ठीक है। बस थोड़ा सा समझना है आपको, बस मैं आपको समझा रही हूँ, ध्यान से समझिएगा स्टेप बाय स्टेप। इस क्वेश्चन को समझ लेंगे, एक आध क्वेश्चन और समझ लेंगे तो आपको कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाएगा। सो देखिए क्वेश्चन नंबर 23 में बोला जा रहा है find limit x tending to zero f of x. अब आप लिमिट फाइंड कैसे करें, क्योंकि यहाँ पर तो जो फंक्शन है ये ये भी फंक्शन है, ये भी फंक्शन है, लेकिन इन दोनों के लिए आपकी लिमिट दी हुई है कि जो x है वो less than and equal to zero रहेगा तब आप ये फंक्शन लो, और जब x is greater than zero रहेगा मतलब x की वैल्यू जीरो से बड़ी रहेगी तब आप इस फंक्शन का यूज करो। समझ में आ गई बात, क्लियर, ठीक है, इतनी बात आ गई समझ में। बिल्कुल धीरे धीरे स्टेप बाय स्टेप इस क्वेश्चन को बिल्कुल आराम से मैं समझाऊंगी, ठीक है। सो यहाँ पर 2x plus three function हमको कब लेना है, जब x is less than and equal to zero, यानी कि x की जो वैल्यू है वो जीरो रहेगी या फिर जीरो से छोटी, x is less than and equal to zero, zero या फिर जीरो से छोटी, जीरो से छोटी वैल्यू जो भी है, ठीक है।
क्लियर? सो इससे जो भी छोटी वैल्यूज हैं और जीरो के इक्वल जो वैल्यूज हैं वो रहेंगी, पहली चीज। दूसरी चीज, ये फंक्शन हम कब लेंगे, जब x is greater than zero, यानी जो भी जीरो से बड़ी वैल्यू, अब जीरो से बड़ी वैल्यू जीरो पॉइंट समथिंग में भी हो सकती है, बिल्कुल जीरो के जो पास वाली वैल्यूज होती हैं, ठीक है। तो इंट्रोडक्शन वीडियो जब हमने देखा था लिमिट्स का, ठीक है, ऊपर आपको लिंक मिल जाएगी अगर नहीं देखा तो, तब मैंने जब आपको लिमिट समझाई थी तब मैंने आपको ये समझाया था कि अगर फंक्शन में कोई भी वैल्यू हम डायरेक्ट पुटअप कर रहे हैं, ठीक है, जैसे मैंने कहा कि ये फंक्शन है, ठीक है, फंक्शन हमारा है x प्लस वन और मैंने आपसे कहा कि x इक्वल टू वन पर आप वैल्यू फाइंड करिए, ठीक है, तो आप क्या करेंगे, x की प्लेस पर वन पुटअप कर देंगे, वन प्लस वन। लेकिन कुछ ऐसी वैल्यूज होती हैं कि पुटअप करने पे हमको या तो जीरो अपॉन जीरो का फॉर्म मिलेगा जो कि डिफाइन ही नहीं है। तो इस तरह की जब वैल्यूज मिलती हैं तब हम लिमिट से सॉल्व करते हैं। और लिमिट से हम कैसे सॉल्व करते हैं कि डायरेक्ट वो वैल्यू ना रख के या तो उससे छोटी वैल्यूज रखते हैं, ठीक है, या फिर उससे बड़ी वैल्यूज रखते हैं, लेकिन बिल्कुल उसके पास वाली। डायरेक्ट ऐसा नहीं कि x से छोटी वैल्यू डायरेक्ट जीरो आ गया, x से बड़ी वैल्यू डायरेक्ट टू आ गया, ऐसा नहीं, ठीक है, बिल्कुल उसके जो पास पास वाली वैल्यू है, मतलब कि इस तरफ से हम जाते हैं या फिर इस तरफ से, मतलब कि लेफ्ट हैंड लिमिट इस तरफ से होती है और राइट हैंड लिमिट इस तरह से होती है। तो ये पूरा जो कॉन्सेप्ट है इंट्रोडक्शन वीडियो में मैंने आपको बताया, वहां से आप देख सकते हैं, ठीक है। पहली चीज तो ये जो चीज मैंने समझाई है ये आप इंट्रोडक्शन वीडियोस देख सकते हैं बिल्कुल आराम से, ठीक है। अब यहाँ पर सबसे पहली चीज हमको फाइंड करनी है limit x tending to zero f of x, मतलब कि हमको लिमिट फाइंड करनी है x tending to zero f of x। मतलब अब यहाँ पर अगर हमको लिमिट फाइंड करनी है तो हम ये फंक्शन लें कि ये फंक्शन लें, ठीक है। तो हम डायरेक्ट क्या करते हैं, ये जो वैल्यूज होती है ये इसको पुटअप कर देते हैं फंक्शन में, लेकिन फंक्शन ये लें कि ये लें ये हमको समझ नहीं आ रहा है। सो यहाँ की जो वैल्यूज अगर आप देखेंगे तो जब इस तरह के क्वेश्चन आते हैं ना जिनमें आपका फंक्शन भी दो पार्ट में है, लिमिट भी दो पार्ट में है, तब इस तरह के क्वेश्चन को हम लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट से सॉल्व करते हैं, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर x की वो वैल्यू है, अगर इक्वल को आप हटा दें तो, क्योंकि लिमिट जब भी हम सॉल्व कर रहे होते हैं, लिमिट जब भी हम फाइंड कर रहे होते हैं तो डायरेक्ट हम वो वैल्यू नहीं रखते, जैसा कि मैंने आपको बताया था। यहाँ इक्वल लगे रहने दो आप, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन या तो जैसे कि अगर x टेंडिंग टू जीरो है, मतलब जीरो की वैल्यू के आसपास की वैल्यू तो यहाँ से हमको मिल जाएगी, फंक्शन में मिल जाएगा, तो या तो जीरो से बड़ी वैल्यू या जीरो से छोटी वैल्यू। अब ये चीज हमको कहाँ से मिलेगी, लेफ्ट हैंड लिमिट से या फिर राइट हैंड लिमिट से। डायरेक्ट हम वो वैल्यू तो पुट अप कर नहीं पा रहे हैं क्योंकि हमारे पास फंक्शन डायरेक्ट नहीं दिया गया है, ठीक है।
सो हम लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट के थ्रू इसको सॉल्व करेंगे। अब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट ये भी हमने इंट्रोडक्शन में देखा था, तो मैं आपको यहाँ पर एक बार समझा देती हूँ कि limit x tending to a, अब इस ए की प्लेस पर कोई भी आपका नंबर, कोई भी वैल्यू हो सकती है, और ये एफ ऑफ एक्स, ठीक है, limit x tending to a f of x. अब अगर देखा जाए तो ये सिंपल सी लिमिट हम शो कर रहे हैं कि हाँ ये लिमिट है, लेकिन जैसे ही इस पर एक छोटा सा माइनस लगा देते हैं ये लेफ्ट हैंड लिमिट हो जाती है, और यहाँ अगर छोटा सा प्लस लगा देते हैं तो ये हो जाती है राइट हैंड लिमिट, ठीक है। अब इसका क्या मतलब है कि x tending to a, but a की जो वैल्यू है उससे छोटी वाली वैल्यूज, x a की तरफ टेंड कर रहा है, क्योंकि x tending to a का मतलब x इक्वल टू a बिल्कुल नहीं है, ठीक है। X tending to a का क्या मतलब होता है कि जो x है उसकी जो वैल्यू है वो किसकी तरफ जा रही है, a की तरफ टेंड हो रही है। अब a की तरफ टेंड हो रही है मतलब a नहीं होगी, या तो a से कम वाली वैल्यूज हो सकती है या ज्यादा वाली, लेकिन ये जो कम और ज्यादा वाली वैल्यू है इनको हम अलग अलग करते हैं लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट से। बाकी अगर हम x tending to a लिख रहे हैं इसका मतलब कम भी हो सकता है और ज्यादा भी हो सकता है, ठीक है। लेकिन जब इसको हमको अलग अलग करना होता है तो x tending to a minus ये लेफ्ट हैंड लिमिट होती है, ये राइट हैंड लिमिट होती है, ठीक है। तो इसी से हम क्वेश्चन को आगे सॉल्व करेंगे। क्लियर, समझ में आ गई बात। अब ऐसा क्यों कर रहे हैं, क्योंकि हमारे पास डायरेक्ट फंक्शन नहीं दिया गया, हमारा फंक्शन भी ब्रेक है और लिमिट भी टूटी हुई है, ठीक है। और जब इनके ग्राफ भी बनते हैं तो जनरली क्या होता है, कोई भी फंक्शन है या कोई भी इक्वेशन है तो उसका हम कोई भी ग्राफ ड्रॉ करते हैं तो या तो ऐसा बन जाएगा या ऐसा बन जाएगा या ऐसा बन जाएगा, बट इनके जो ग्राफ बनते हैं तो ऐसा बनता है, टूटा हुआ, या फिर ऐसा बनेगा, बीच में टूटा हुआ। समझ में आ गई बात, पूरा कंटिन्यू नहीं बनता, ठीक है, क्लियर। सो ये चीज एक अलग है, अगर कभी टाइम रहा तो इस पर एक अलग वीडियो हम बना देंगे। सो लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट से इसको सॉल्व हम क्यों करेंगे, क्योंकि एग्जैक्ट हमको नहीं पता है कि हमारा फंक्शन कौन सा हम लें, ठीक है। सो इस चीज को हम लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट से सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर देखें, limit x tending to zero minus f of x, ये हो गई हमारी left hand limit. Then limit x tending to zero plus f of x, ये हो गई हमारी राइट हैंड लिमिट। बस इनको हमको आगे सॉल्व करना है। अब सबसे पहली चीज तो आप ये देखें कि यहाँ पर आप कौन सा फंक्शन लेंगे, ये डिपेंड करेगा इस पे। Limit x tending to zero बट जीरो पर माइनस लगा है मतलब जीरो से छोटी वैल्यू। सो जहां पर भी x is less than zero रहेगा वो वाला फंक्शन हम लेंगे। समझ में आई बात? जीरो माइनस का मतलब जीरो से छोटी, तो जो भी वैल्यूज लेस देन जीरो होंगी वो वाला फंक्शन लेंगे। सो, यहाँ पर देखें x is less than zero आ तो रहा है, यहाँ पे लेस देन भी आ रहा है और इक्वल भी आ रहा है, बट अभी हम क्या देख रहे हैं, लेस देन, तो लेस देन इसमें आ रहा है मतलब ये वाला फंक्शन यहाँ लेंगे हम। So limit x tending to zero minus और यहाँ फंक्शन आ जाएगा टू एक्स प्लस थ्री। ठीक है, सबसे पहले मैं फंक्शन की ही जो भी फंक्शन कौन सा रखना है वो ही रख रही हूँ मैं, ताकि आपको ये चीज़ क्लियर हो जाए। चलो अब इसमें आगे बढ़ते हैं, limit x tending to zero plus. अब यहाँ पर हमको कौन सा फंक्शन रखना है, जीरो प्लस, जीरो से बड़ी वैल्यूज, मतलब कि x is greater than zero, क्योंकि जीरो से बड़ी वैल्यूज चाहिए हमको, तो जीरो से बड़ी वैल्यूज इस फंक्शन में आ रही हैं, x is greater than zero, so यहाँ आ जाएगा थ्री एक्स प्लस वन। बस अब इसको तो आपको सॉल्व करना आता ही है। मेन इसमें यही है कि क्योंकि आपका फंक्शन डायरेक्ट नहीं दिया गया है कि फंक्शन है क्या, आपको ये बोला गया है कि x is less than and equal to zero के लिए ये फंक्शन है डिफाइन और x is greater than zero के लिए ये फंक्शन डिफाइन है। ठीक है, सो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, हम भी इनको टुकड़ों में कर रहे हैं। हमने क्या करा, लेफ्ट हैंड लिमिट अलग फाइंड कर लिया, राइट हैंड लिमिट अलग फाइंड कर लिया। और स्टार्टिंग में ही इंट्रोडक्शन वीडियो में मैंने आपको ये चीज़ समझाई थी कि लेफ्ट हैंड लिमिट क्या होती है, राइट हैंड लिमिट क्या होती है, ये भी बताया था। और ये भी बताया था कि अगर दोनों लिमिट इक्वल आती हैं, मतलब ये जो लिमिट है ये एग्जिस्ट कर रही है, अगर हमारे ये दोनों इक्वल आ जाते हैं तो ये जो है ये एग्जिस्ट करेगा, बट अगर दोनों इक्वल नहीं आते हैं मतलब लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। क्लियर? ठीक है। सो अब इसको सॉल्व करके आगे हम देखते हैं कि क्या होता है। तो इसको सॉल्व करना तो आपको आता ही। अब जीरो माइनस लगा या जीरो प्लस लगा, इससे तो कोई मतलब है ही नहीं। ठीक है, इस पे अगर एक छोटा सा माइनस लगा है, ठीक है, तो सिर्फ उसका ये मतलब है कि वो लेफ्ट हैंड लिमिट है, और प्लस लगा है मतलब वो राइट हैंड लिमिट है। बाकी सोल्यूशन से इसका कुछ भी लेना देना नहीं है कि इस माइनस का हम कुछ यूज करेंगे या इस प्लस का कुछ यूज करेंगे, नहीं। सिर्फ ये शो करने के लिए है कि जो भी नंबर है, जैसे कि मैंने आपको बताया था limit x tending to a minus, minus लगा है मतलब ये लेफ्ट हैंड लिमिट है, मतलब कि ये जो वैल्यू है इससे छोटी वैल्यू, पास वाली वैल्यू बट छोटी वैल्यू। ठीक है, और अगर यही प्लस लग जाता है तो ये राइट हैंड लिमिट मतलब कि ये बट इससे बड़ी वाली वैल्यूज, बस। ठीक है, सो ये फंक्शन कैसे आया, ये फंक्शन कैसे आया, आपको क्लियर हो गया। जीरो माइनस मतलब एक्स जो है वो जीरो से छोटा है, मतलब x is less than zero, x is less than zero ये आ रहा था, इसलिए ये फंक्शन यहाँ आ गया। यहाँ पर जीरो प्लस यानी कि x is greater than zero, तो ये फंक्शन यहाँ उठा के रख लिया। बाकी इसके आगे सॉल्व करना तो आपको आता ही है, तो कर लेते हैं और इसको मैं हटा देती हूँ। ठीक है, <clears throat> सो, यहाँ पर x tending to 0 तो 0 ही पुटअप करेंगे। सो यहाँ हमने पुटअप करा 2 into zero plus three, so 2 into zero zero, zero plus three three. यहाँ पर पुटअप करते हैं, सो ये हो जाएगा 3 और x की प्लेस पर 0 प्लस 1, ठीक है, तो 0 प्लस 1 1, 3 वन जार 3। सो यहाँ पर आप क्लियरली देख पा रहे हैं कि x tending to 0 minus और x tending to 0 plus, यानी लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट की जो वैल्यू है वो इक्वल आई है। इसका मतलब ये हो जाएगा कि limit x tending to 0 f of x exist करेगी, ठीक है। तो ये चीज़ हम लिखेंगे आगे, यहाँ लिख देती हूँ। तो अभी हमने इसकी तो बात ही नहीं करी, अभी सिर्फ और सिर्फ ये सॉल्व कर रहे हैं हम, ठीक है। हमको दो लिमिट फाइंड करनी है, x tending to 0 पर और x tending to 1 पर। तो अभी सिर्फ और सिर्फ x tending to 0 की हम बात कर रहे थे इसकी, ठीक है। सो यहाँ पर limit x tending to 0 भी 3 आया है, limit x tending to 0 plus भी 3 आया है। मतलब जब दोनों लिमिट इक्वल आ जाती है इसका मतलब लिमिट एग्जिस्ट कर रही है, और limit x tending to 0 की जो वैल्यू है ना वो भी क्या है हमारी 3, दोनों इक्वल आ गई है, मतलब ये लिमिट एग्जिस्ट करेगी, ठीक। So limit x tending to 0 f of x exists. Clear? चाहे तो ऐसे भी लिख सकते हैं, चाहे तो ऐसे भी लिख सकते हैं कि सिंस, देखो दोनों तरीके बता दिए, एक तरीका तो ये है लिखने का, ठीक है, और दूसरा तरीका क्या है कि सिंस लेफ्ट हैंड लिमिट को कैसे लिखते हैं, एक्स टेंडिंग टू, अभी हमारी है 0 है ना, तो left hand limit equal to limit x tending to 0 plus f of x right hand limit. तो since left hand limit equal to right hand limit, so limit exists. समझ में आ गई बात? तो इसकी वैल्यू हमको फाइंड करनी थी, और इसकी वैल्यू हम कैसे फाइंड करेंगे, क्योंकि डायरेक्ट हमारे पास फंक्शन नहीं था, तो हमने लेफ्ट हैंड लिमिट से फाइंड करा, राइट हैंड लिमिट से, और क्योंकि दोनों इक्वल हैं मतलब ये जो है ये कितना आ गया आपका 3, मतलब लिमिट एग्जिस्ट कर रही है। सो यहाँ पर हम लिखा limit x tending to 0 f of x equal to 3, so limit f of x x tending to 0 exist. ऐसे भी लिख सकते हैं, चाहे तो इसी चीज को ऐसे भी लिख सकते हैं, ये जो लाइन है ना ऐसे भी लिख सकते हैं और ऐसे भी लिख सकते हैं, ठीक है। क्लियर? समझ में आया? थोड़ा बहुत तो समझ में आया ही होगा, ठीक है। तो इससे घबराना नहीं है, इस चीज को देखो और वैल्यू पुट अप करो। यहाँ पर ये फंक्शन है x is less than equal to 0 के लिए और ये है x is greater than 0 के लिए, बस, ठीक है। तो अभी हमने सिर्फ ये सॉल्व किया है, अब इसको सॉल्व करेंगे, बाकी इसको नोट करना है तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं।
सो, अभी हमने फाइंड करा limit x tending to zero f of x, ठीक है, ये लिमिट फाइंड करी। अब दूसरा फाइंड करना है हमको ये, ठीक है। सो चलो फाइंड करते हैं। हमको फाइंड करना है limit x tending to one f of x, ठीक है। तो इसमें भी हमको लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट दोनों फाइंड करनी होगी, ठीक है। सो हालांकि इसमें आप अगर दोनों फाइंड करना चाहते हैं तो भी कर सकते हैं, नहीं करना चाहें तो भी नहीं कर सकते। रीज़न क्या है कि यहाँ पर आपको लिमिट किस पे फाइंड करनी है, एक्स टेंडिंग टू वन। कहने का मतलब ये है कि ऑब्वियसली वन तो जीरो से बड़ा ही है और x is greater than zero के लिए सिर्फ यही फंक्शन है डिफाइन यहाँ पर, ठीक है। तो इससे भी फाइंड कर सकते हैं। तो चलिए, तो देखें limit x tending to one minus f of x, limit x tending to one plus f of x. So अब यहाँ पर हमको limit x tending to one के लिए लिमिट फाइंड करनी है, क्लियर। सो अब ध्यान से देखें, ये है हमारी वन के ऊपर माइनस लगा है लेफ्ट हैंड लिमिट, ये है राइट हैंड लिमिट, चलो कोई दिक्कत नहीं। So limit f of x, x tending to one, one से छोटी वैल्यू, अब वन से छोटी यानी वन के बिल्कुल आसपास, ठीक है। तो वन से छोटी जो भी वैल्यू रहेगी बिल्कुल उसके पास, तो वो हो सकती है zero point nine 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 nine, ठीक है, क्लियर, समझ में आ गई बात। तो यहाँ पर वन से छोटी वैल्यू कहाँ आएगी, तो यहाँ पर है x is greater than zero और ये x is less than and equal to zero. यहाँ पर जो वैल्यू है वो जीरो से छोटी है। कहाँ पर, ये जो फंक्शन है आपका टू एक्स प्लस थ्री, यहाँ क्या है x is less than and equal to zero, मतलब यहाँ पर जो वैल्यू है वो जीरो से भी छोटी छोटी वैल्यूज हैं, ठीक है, जीरो से भी छोटी। लेकिन हमको जीरो से छोटी वैल्यू नहीं चाहिए, हमको चाहिए वन से छोटी वैल्यू। अब वन से छोटी जो वैल्यू है वो क्या क्या हो सकती है, zero point nine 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 भी हो सकती है, बिल्कुल पास वाली वैल्यू, ठीक है। तो वन से छोटी वैल्यू तो ऑब्वियसली यहाँ आ जाएगी, यहाँ है x is greater than zero, zero से बड़ी वैल्यू। अब जीरो से जो भी बड़ी वैल्यूज रहेंगी वो zero point nine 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 भी रहेगा, ठीक है। एक बार और यहाँ पर समझें, x is x tending to one minus और x tending to one plus का मतलब, और जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ पर चाहे तो left hand limit right hand limit find करने की भी जरूरत नहीं। रीजन क्या है कि यहाँ पर जो लिमिट है वो है एक्स टेंडिंग टू वन, तो यहाँ पर x is greater than zero, तो ये वाला फंक्शन ही रहेगा इसके लिए। लेकिन फिर भी ऑब्वियसली हमारा जो फंक्शन है वो दो पार्ट में है, ठीक है, लिमिट भी दो पार्ट में है, तो हम इसको इसी तरीके से करेंगे। सो, यहाँ पर x is, uh, x tending to one minus का मतलब ये है कि वन से छोटी वैल्यू, अब वन से छोटी वैल्यू क्या हो सकती है, zero point nine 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 ये, या फिर zero point nine eight zero zero zero, इस तरह से जो वैल्यूज हैं। तो क्या ये वैल्यू जीरो से बड़ी है? ऑब्वियसली जीरो से तो बड़ी है ये वैल्यू। इनफैक्ट अगर बात करें तो जीरो पॉइंट वन भी आपका जीरो से बड़ा रहेगा, तो ये तो 0.9 है जो कि जीरो से बड़ा रहना ही है। तो जीरो से बड़ी वैल्यू कहाँ आ रही है, x is greater than zero। इस फंक्शन के अंदर ये फंक्शन किसके लिए डिफाइन है, x is greater than zero के लिए, यानी जीरो से बड़ी वैल्यू के लिए। तो वन तो ऑब्वियसली जीरो से बड़ा ही है, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका limit x tending to one minus और यहाँ फंक्शन आ जाएगा आपका थ्री एक्स प्लस वन। इसको आगे सॉल्व करेंगे बाद में, इधर भी देख लेते हैं। तो यहाँ तो क्लियरली यही फंक्शन आना है, limit f of x, limit x tending to one plus f of x, यानी वन से बड़ी वैल्यू, तो वन से बड़ी वैल्यू यहीं पर आई क्योंकि x is greater than zero. X is greater than zero का मतलब x की जो वैल्यू है वो जीरो से बड़ी वैल्यू रहेंगी। तो zero, zero point nine nine nine, zero point, और भी कई सारी वैल्यूज, ठीक है। और, और भी क्या हो सकता है, वन भी हो सकता है, फिर वन पॉइंट नाइन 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 और टू, ये सारी वैल्यूज आएंगी x is, x is greater than zero में। अब x is greater than zero इस फंक्शन में आ रहा है, तो यहाँ पर आ जाएगा limit x tending to one plus three x plus one. अब इसको आगे सॉल्व करेंगे, बाकी ये सारा मैं हटा रही हूँ। तो अभी हमारा वही सेम क्वेश्चन चल रहा है, क्योंकि इस तरह का ये पहला क्वेश्चन है, इसीलिए मैं भी थोड़ा सा ज़्यादा समझा रही हूँ आप लोगों को, ठीक है। तो हालांकि जो लोग ये क्वेश्चन कर चुके हैं एक आध बार भी, तो उन लोगों को हो सकता है कि शायद ऐसा लगे कि मैं ज़्यादा समझा रही हूँ, बट जो लोग पहली बार इस तरह के क्वेश्चन कर रहे हैं उन लोगों को समझना ज़रूरी है, ठीक है। तो पहला क्वेश्चन है इस तरह का, इसलिए ज़्यादा टाइम लग रहा है। तो ये फाइंड कर लिया, इसको फाइंड कर रहे हैं एक्स टेंडिंग टू वन के लिए, ऑब्वियसली यही वाला फंक्शन रहेगा हमारा। तो लेफ्ट हैंड लिमिट में भी यही फंक्शन लिया, राइट हैंड लिमिट में भी यही फंक्शन लिया। चलो वैल्यूज पुट अप कर देते हैं। So x tending to, so x tending to one है, सो यहाँ वन पुट अप करेंगे, so three one plus one, x की प्लेस पर वन पुट अप कर दिया। सो देखें one plus one two, three two jar six. यहाँ पर देखें, सो यहाँ पर भी वन पुट अप करेंगे तो one plus one two, so two three jar six. तो यहाँ पर भी क्लियरली देखें लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल आ गई है, इसका मतलब यहाँ पर भी लिमिट एग्जिस्ट करेगी। कहने का मतलब ये है कि इसकी जो वैल्यू है ये आ गई है आपकी सिक्स, मतलब लिमिट एग्जिस्ट करेगी, ठीक है। सो यहाँ पर हम लिखेंगे, सो यहाँ पर जो है limit x tending to one f of x, ये भी क्या आ गया आपका सिक्स, क्योंकि ये दोनों इक्वल है। अगर ये दोनों इक्वल नहीं आते तो इसकी वैल्यू भी ये नहीं आती, ठीक है। तो लिमिट हम फाइंड कर रहे हैं और क्योंकि left hand limit right hand limit दोनों इक्वल आ गए, इसीलिए लिमिट हमारी ये रहेगी और एग्जिस्ट करेगी, ठीक है। सो यहाँ पर हम लिखेंगे, बाकी का यहाँ लिख रही हूँ मैं। So since Limit x tending to 1 minus f of x equal to limit x tending to 1 plus, इसका मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट, इसका मतलब राइट हैंड लिमिट, है ना। तो since left hand limit equal to right hand limit, so therefore limit x tending to 1 f of x exists, या फिर आप ये भी लिख सकते हैं कि सो देयरफॉर लिमिट एग्जिस्ट, ठीक है। तो ये तो लिमिट ही है ना, तो ये एग्जिस्ट कर रही है तो हमने लिख दिया लिमिट एग्जिस्ट, यानी x tending to 1 पर जो लिमिट है वो एग्जिस्ट कर रही है, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर 23 का ये भी हमने फाइंड कर लिया, ये भी फाइंड कर लिया, और I hope कि थोड़ा बहुत तो समझ में आया ही होगा। बाकी एक दो क्वेश्चन और आप करेंगे तो इस तरह के क्वेश्चन को करने में कोई भी दिक्कत नहीं रहेगी, ठीक है। तो हालाँकि ये तो क्वेश्चन ऐसा था कि इसमें तो लिमिट एग्जिस्ट कर ही रही थी तो कोई दिक्कत नहीं है, बट एक दो क्वेश्चन और आप करेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि लिमिट एग्जिस्ट करती है तब कैसी कंडीशन बनती है, नहीं करती है तब कैसी कंडीशन बनती है, ठीक है। So question number, question number 23 हमारा कंप्लीट हो गया है, ये तो हमने इससे पहले कर ही लिया था। बाकी limit x tending to 1 f of x ये हमने फाइंड कर लिया। सो नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे next question, question number 24। So next question, question number 24। तो ये जो क्वेश्चन है ये तो बहुत ही आसान है, कैसे देखें आप जरा। Find limit x tending to 1 f of x, यानी कि यहाँ पर दो दो लिमिट नहीं फाइंड करनी, हमको एक ही फाइंड करना है, limit x tending to 1 f of x, ठीक है। Where f of x equal to x square minus 1 when x is less than and equal to 1, मतलब कि 1 से छोटी वैल्यूज के लिए, ठीक है, 1 से छोटी, क्लियर दिख रहा है, x is less than and equal to, equal to को भी भूल जाओ, सिर्फ लेस देन की हम बात करते हैं, क्योंकि जब हम अभी लिमिट फाइंड करेंगे तब हमको लेस देन और ग्रेटर देन की जरूरत पड़ेगी, ठीक है। तो हालाँकि, अ, ये वाले फंक्शन के लिए इक्वल वाला ऑप्शन भी है आपके पास, लेकिन अभी सिर्फ लेस देन की हम बात करते हैं। तो x is less than and equal to 1, यानी x जो है वो 1 भी है और 1 से छोटी वैल्यूज इस फंक्शन में आएँगी, ठीक है। तो x is less than and equal to 1 के लिए ये फंक्शन हमारा रहेगा, और x is greater than 1 यानी 1 से बड़ी वैल्यूज की बात जैसे ही आएगी वहाँ पर हम ये फंक्शन लेंगे, ठीक है। तो हमारा ये फंक्शन है, ये दो पार्ट में ब्रेक है, x is less than and equal to 1 की वैल्यूज के लिए ये फंक्शन रहेगा और x is greater than 1 के लिए ये फंक्शन है, क्लियर, ठीक है। तो ऑब्वियसली हमको डायरेक्ट दिया नहीं है, ठीक है, फंक्शन की ये फंक्शन है आपका, ये दो पार्ट में दे दिया, तो हम यहाँ पर लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट से ये लिमिट फाइंड करेंगे, ठीक है। तो ध्यान से देखें, हमको ये फाइंड करना, तो सबसे पहले हम लेफ्ट हैंड लिमिट फाइंड करेंगे, तो limit x tending to 1 है तो 1, लेकिन 1 पे माइनस मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट, और ये f of x equal to, so limit x tending to one minus, तो यहाँ फंक्शन की प्लेस पर क्या आएगा, तो वन माइनस यानी वन से छोटी वैल्यूज। अब वन से छोटी वैल्यूज कहाँ आ रही हैं, यहाँ पर देखें एक्स स्क्वायर माइनस वन, ये फंक्शन किसके लिए डिफाइन है, x is less than and equal to one, x से छोटी वैल्यू, ठीक है, और सॉरी वन से छोटी वैल्यूज और वन के इक्वल, तो वन से छोटी वैल्यूज हमको चाहिए, ठीक है, तो ये जो वन से छोटी वैल्यूज है वो भी इसी फंक्शन में आ रही हैं, तो x is less than one, one minus मतलब वन से छोटी वैल्यू, तो यहाँ फंक्शन आ जाएगा हमारा एक्स स्क्वायर माइनस वन। बाकी इसके आगे तो आप सॉल्व कर ही लेते हैं, तो वो अपन करते हैं अभी बाद में, ठीक है। अब हम राइट हैंड लिमिट की बात करते हैं। So limit x tending to one plus, plus मतलब राइट हैंड लिमिट और एफ ऑफ एक्स, ठीक है। So limit x tending to one plus, यहाँ फंक्शन क्या आएगा, वन से बड़ी value, x tending to one plus, one से बड़ी वैल्यू, तो वन से बड़ी वैल्यू कहाँ आ रही है, x is greater than one, one से बड़ी वैल्यू। अब ये जो x है ना, ये आपका ऑब्वियसली वेरिएबल है, इसके प्लेस पर कोई भी वैल्यू आ सकती है, लेकिन यहाँ पर ये बोला गया है कि यहाँ पर जो भी वैल्यू है वो वन से बड़ी है, तो वन से बड़ी वैल्यू के लिए हमारा ये फंक्शन है, और यहाँ पर भी वन से बड़ी वैल्यू चाहिए, तो ये आ जाएगा आपका minus x square minus one. बस ये जो काम है ना, यही आपका मेन काम है। आप फंक्शन डिसाइड कर लो कि वन माइनस मतलब वन से छोटी वैल्यू के लिए फंक्शन और वन से बड़ी वैल्यू के लिए फंक्शन, क्योंकि हमारे पास जो भी एक्स की वैल्यूज, क्योंकि हमारे पास यहाँ पर जो भी फंक्शन दिए हैं वो पर्टिकुलर एक्स की कुछ वैल्यू के लिए ये और एक्स की कुछ वैल्यू के लिए ये फंक्शन ब्रेक है और उसकी लिमिट भी ब्रेक है, ठीक। चलो सो इसके आगे तो हम सॉल्व कर ही सकते हैं, यहाँ पर करेंगे तो वन माइनस से कोई मतलब नहीं है, माइनस का कोई यूज नहीं है, बस एक्स टेंडिंग टू वन है, मतलब यहाँ एक्स की प्लेस पर वन पुटअप करेंगे। सो यहाँ पुटअप कर देते हैं वन स्क्वायर माइनस वन, तो one square minus one, one minus one zero, ठीक। यहाँ पर पुटअप करेंगे सो एक्स की प्लेस पर वन, तो देखो ये माइनस तो बाहर का है तो माइनस रहने दो, एक्स पे स्क्वायर है मतलब कि एक्स की प्लेस पर वन और इस पे स्क्वायर और ये minus one as it is. अब इस वन स्क्वायर का मतलब ये नहीं है कि माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, रीजन मैं आपको बता रही हूँ, अगर इस तरह से होता माइनस, हाँ माइनस वन का स्क्वायर होता तो माइनस माइनस प्लस और वन का स्क्वायर प्लस वन होता, लेकिन ये जो माइनस है ना ये एक्स स्क्वायर से अलग है, यानी वन स्क्वायर से अलग माइनस रहेगा ये। तो ये आगे सॉल्व कर देंगे हम इसको। सो, ये माइनस आप रहने दीजिए, वन का स्क्वायर वन, ये minus one as it is, minus one minus one minus two, अब आप देखें, हमने जो लेफ्ट हैंड लिमिट फाइंड करी है वो आई है ज़ीरो और जो हमने राइट हैंड लिमिट फाइंड करी है वो आई है माइनस टू। तो क्या दोनों इक्वल हैं? दोनों इक्वल नहीं हैं। इसका मतलब ये जो है ये लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर रही है। सो सिंपल हमको बस यही लिखना है यहाँ पर कि since limit x tending to one minus f of x मतलब left hand limit is not equal to limit x tending to one plus f of x यानी कि राइट हैंड लिमिट। तो left hand limit is not equal to right hand limit, so therefore जो लिमिट है हमारी ये limit x tending to one f of x ये जो है ये एग्जिस्ट नहीं करेगी, सो डज नॉट एग्जिस्ट। समझ में आई बात? देखो हर क्वेश्चन को इस तरह के जो क्वेश्चन है इनको सॉल्व करने का और लिखने का तरीका अलग है। तो जैसे अभी हमने क्वेश्चन नंबर 23 करा था उसमें left hand limit right hand limit equal आ रही थी, सो लिमिट एग्जिस्ट कर रही थी और इसकी वैल्यू आ गई थी, जो दोनों इक्वल वैल्यू आई थी वही वैल्यू आ गई थी इसकी, मतलब एग्जिस्ट कर रही थी। अब यहाँ पर लेफ्ट हैंड लिमिट जीरो आ गई, राइट हैंड लिमिट माइनस टू आ गई, मतलब लिमिट ही एग्जिस्ट नहीं कर रही। सो यहाँ पर हमने लिखा कि since left hand limit is not equal to right hand limit, so therefore limit does not exist. तो चाहे तो इसकी जगह पे आप ये भी लिख सकते हैं कि limit L I M I T ये भी लिख सकते हैं, ठीक है, लेकिन ये तो है हमारा लिमिट है ही, so limit does not exist. ठीक, सिंपल क्वेश्चन था, बस आपको सिर्फ इतना देखना है कि वन से छोटी वैल्यू इसमें आएंगी obviously, x is less than one, और वन प्लस यानी वन से बड़ी वैल्यू तो x is greater than one, so ये फंक्शन लेना है, बाकी ये सॉल्व करना तो आपको आता ही है। ठीक, सो क्वेश्चन नंबर 24 हमारा हो गया है। नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। तो ये है हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25। सो यहाँ पर भी सेम जिस तरह से अभी हमने दो क्वेश्चन किए उसी तरह का क्वेश्चन है। हमको लिमिट फाइंड करनी है एक्स टेंडिंग टू जीरो पर वेयर फंक्शन इज दिस। अब इस फंक्शन को आप देखें, यहाँ पर आ गया है मॉडुलस, ठीक है। सो यहाँ पे जो मॉडुलस है ये किससे रिलेट करेंगे हम, हमने Chapter 2 में मॉडुलस फंक्शन पढ़ा था, ठीक है, ऊपर आपको लिंक मिल जाएगी, यहाँ पर आप देख सकते हैं कि मॉडुलस फंक्शन की डेफिनेशन और किस तरह से काम होता है। सो यहाँ पर सबसे पहले तो मैं लिखूंगी by the definition of modulus function, क्योंकि उसी से आपका ये फंक्शन थोड़ा सा और ब्रेक होगा, ठीक है। By the definition of modulus function. बाकी इसमें ये कैसे हो रहा है, क्यों हो रहा है, ये हमने Chapter 2 में रिलेशंस एंड फंक्शंस में पढ़ा था, ठीक है। तो मॉडुलस फंक्शन आप वहां से देख सकते हैं। मैं यहाँ पर डायरेक्ट डेफिनेशन लिख रही हूँ। So modulus x equal to So modulus x equal to जो माइनस एक्स होता है फंक्शन, लेकिन x की किन वैल्यू के लिए, जब x is less than and equal to zero होता है। जब x, x मतलब कुछ भी हो सकता है, ठीक है, वेरिएबल है हमारा। तो अगर x की वैल्यू जीरो से छोटी है, अब जीरो से छोटी का क्या मतलब हुआ कि निगेटिव वैल्यू, ठीक है। अभी हम मॉडुलस फंक्शन की बात कर रहे हैं, अभी हम हमारी लिमिट की बात नहीं कर रहे हैं, ठीक है। तो मॉडुलस फंक्शन में मैंने आपको समझाया था कि मॉडुलस करता क्या है। अगर x की वैल्यू, अगर x की value less than and equal to zero है, अगर जीरो से छोटी है, जीरो से छोटी मतलब कोई भी निगेटिव वैल्यू, तो मान लो x की जो वैल्यू है वो माइनस वन है, तो मॉडुलस क्या करता है, उसमें एक माइनस और ऐड कर देता है, मतलब ये जो x रहेगा ये माइनस एक्स रहेगा। अब आप इसमें नेगेटिव वैल्यू रखोगे तो ये क्या हो जाएगा, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव। तो मॉडुलस के अंदर काम होता क्या है कि अगर नेगेटिव वैल्यू आई है तो उसको एक नेगेटिव साइन दे देते हैं, और पॉजिटिव है तो उसमें कुछ करने की जरूरत ही नहीं है। मॉडुलस यही करता है कि अगर उसके अंदर कोई भी नंबर गया, आपको इतना पता है, मैं आपको समझाती हूँ, आपको इतना पता है कि मॉडुलस के अंदर कोई भी नंबर गया, फिर वो चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो, वो बाहर निकलेगा तो पॉजिटिव ही निकलेगा, ठीक है। तो देखो पॉजिटिव के साथ मॉडुलस क्या करता है, कुछ भी नहीं करता, वो जैसी वैल्यू वैसी की वैसी बाहर निकाल देता है वो, ठीक है। लेकिन नेगेटिव वैल्यू के साथ वो क्या करता है कि ऑब्वियसली एक नेगेटिव साइन को पॉजिटिव बनाने के लिए एक नेगेटिव और देना पड़ता है, तो मॉडुलस क्या करता है, एक नेगेटिव साइन देता है, ठीक है। कहने का मतलब ये है कि अगर x की वैल्यू जीरो से छोटी है, मतलब नेगेटिव वैल्यू है, तो जो भी हमारी वैल्यू रहेगी उसका मल्टीप्लाई आप माइनस साइन के साथ कर देते हैं। और अगर x is greater than zero है, जीरो से बड़ी वैल्यू पॉजिटिव है, तो वो वेरिएबल वैसा का वैसा ही रहेगा, ठीक। तो ये है हमारी मॉडुलस फंक्शन की डेफिनेशन, ठीक है। सो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा और आपको समझा दिया, बाकी आप देख सकते हैं, ठीक है। लिंक मैंने आपको बताई दी थी, बाकी डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक मिल जाएगी, ठीक है। सो ये हमारी मॉडुलस फंक्शन की डेफिनेशन है, इससे आपका फंक्शन चेंज होगा। सो देखो मैं यहीं पर चेंज करके आपको बता देती हूँ, f of x equal to, अब यहाँ पर लिखा हुआ है कि x is not equal to zero, मतलब यहाँ पर जो इक्वल वाला काम है ये हट गया, सिर्फ लेस देन की बात करेंगे, ना ही यहाँ पर इक्वल ना ही यहाँ पर। हालाँकि डेफिनेशन के अकॉर्डिंग यहाँ क्या होता है, इक्वल भी होता है, ठीक है, लेकिन यहाँ पर लिखा है x is not equal to zero. So यहाँ पर देखें आप मॉडुलस x अपॉन x अगर जीरो के इक्वल नहीं है, कहने का मतलब है या तो जीरो से बड़ा है या फिर जीरो से छोटी वैल्यूज यहाँ पर आएँगी। अगर यहाँ की हम बात करें तो इसका मतलब क्या है कि x जो है वो या तो जीरो से बड़ा है या फिर छोटा है।
ठीक है, अभी तक आपने पिछले जो दो क्वेश्चन देखे उनमें लेस देन और ग्रेटर देन का यूज हुआ फंक्शन में, ठीक है, एक्स की वैल्यूज के लिए। लेकिन इस क्वेश्चन में आप देख रहे हैं तो यहाँ पर लिखा है x is not equal to zero और यहाँ लिखा है x is x equal to zero. तो इससे हमारा काम नहीं बनना, या तो लेस देन रहे या फिर ग्रेटर देन रहे, उससे हमारा काम बनेगा, ठीक है। और हमको लिमिट फाइंड करनी है, ठीक है, इतनी बात आ गई समझ में। तो यहाँ पर जो लिखा है ये क्या लिखा है कि x is not equal to zero. जब x zero नहीं है तो क्या होगा, या तो उससे बड़ा होगा या छोटा होगा। कहने का मतलब ये है कि x is greater than zero या लेस देन जीरो। अब यहाँ पर हम दोनों लिखते हैं x is less than zero और x is greater than zero, और ये जो फंक्शन है इसके साथ हम लिख लेते हैं, ठीक है। और ये वाली जो चीज़ है ये तो आप एज इट इज रहने दो, कोई दिक्कत नहीं है। हमने क्या करा, जो इज नॉट इक्वल टू है ना उसको हमने लिख लिया, अगर इज नॉट, अगर जीरो नहीं है मतलब जीरो से बड़ी है एक्स की वैल्यू या छोटी है, तो x is less than zero, x is greater than zero. अब मॉडुलस फंक्शन से इसको चेंज करेंगे, x is less than and equal to zero के लिए मॉडुलस एक्स क्या होता है, माइनस एक्स, तो यहाँ पर आ जाएगा आपका माइनस, ठीक, क्लियर है ना। देखो इससे आपका डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं होगा, ऑब्वियसली आपको इसको थोड़ा सा मॉडिफाई करना होगा क्योंकि यहाँ पर मॉडुलस लगा हुआ है, दूसरी चीज यहाँ पर लिखा हुआ है x is not equal to zero, तो जब तक लेस देन ग्रेटर देन नहीं होगा तब तक हम क्वेश्चन को आगे कंटिन्यू नहीं कर पाएंगे, ठीक है। X is not equal to zero का क्या मतलब, एक्स की वैल्यू होगी क्या, हम वैल्यू लेंगे कैसे, ठीक है। तो या तो एक्स छोटा होगा जीरो से या बड़ा होगा, क्योंकि जीरो नहीं है तो, ठीक। चलो सो अब इसको मैंने कन्वर्ट कैसे करा, यहाँ पर वैल्यू देखी सबसे पहले मैंने x is less than zero, x is less than zero, ठीक। तो मैंने किसी को चेंज नहीं करा, सिर्फ मैंने ये यहाँ पर जो मॉडुलस लगा था इसको मैं चेंज कर रही हूँ। X is less than zero minus x है, लेकिन क्या है मॉडुलस एक्स को हम माइनस एक्स लिख सकते हैं अगर एक्स की वैल्यू जीरो से छोटी है तब, इसीलिए मैंने मॉडुलस हटा के यहाँ लगा दिया माइनस, पहली चीज, ठीक। बिल्कुल आराम से ध्यान से समझना है ना। अब हम आगे बढ़ते हैं, x is greater than zero के लिए मॉडुलस एक्स क्या रहेगा, x is greater than zero के लिए x रहेगा मॉडुलस एक्स, तो यहाँ से मॉडुलस हटा दिया। अब जो नया डिफाइंड फंक्शन है वो आपका ये हो गया, जिससे आप आसानी के साथ क्वेश्चन कर सकते हैं। अब आपका क्वेश्चन बहुत ही आसान हो गया। अब आप चाहें तो इसको कैंसिल करके आप, आप बोल रहे होंगे या तो माइनस वन है या वन है, कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, ठीक है। चलो अब हम क्वेश्चन को करते हैं। हमको क्या फाइंड करना है, limit x tending to zero f of x. तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि limit x tending to zero minus find करेंगे और limit x tending to zero plus find करेंगे, ठीक, मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट। इस क्वेश्चन का मेन काम ये है, दो क्वेश्चन आपने इस तरह के कर ही लिए हैं, चीज़ें आसान हो ही गई हैं, लेकिन इसको कैसे करेंगे, ठीक है, क्योंकि अभी तक क्वेश्चन लेस देन और ग्रेटर देन में करा है तो हमने इसको कन्वर्ट कर लिया। चलो अब x tending to zero minus यानी जीरो से छोटी वैल्यू, ठीक है, तो x is less than zero, zero से छोटी वैल्यू के लिए ये डिफाइंड फंक्शन है। तो यहाँ पर हम लिखेंगे limit x tending to zero minus, अब x x cancel हो क्या बचा, माइनस वन। मैंने डायरेक्ट क्या किया, x less than zero, x is less than zero, zero से छोटा, और यहाँ पर भी लिमिट क्या है, x tending to zero minus यानी जीरो से छोटी वैल्यू, तो जीरो से छोटी के लिए ये फंक्शन है। अगर आप इसको और इसको कैंसिल करते हैं तो क्या बचता है, सिर्फ माइनस वन, तो यहाँ लिखा माइनस वन। अब x यहाँ है ही नहीं तो किसमें पुटअप करेंगे, तो ये आ गया आपका minus one left hand limit. अब राइट हैंड लिमिट की बात करते हैं तो यहाँ पर भी ये कैंसिल हो के हो गया वन, ठीक है, तो मैंने वन नहीं लिखा, आप चाहें तो यहाँ पर लिख लें, यहाँ माइनस वन, ठीक है। अब, अब यहाँ पर जीरो प्लस जीरो से बड़ी वैल्यू, तो x is greater than zero, zero से बड़ी वैल्यू मतलब वन, तो ये रहेगा आपका फंक्शन। तो limit x tending to zero plus और यहाँ आ गया वन, तो ये रहेगा आपका वन। अब आप देखें क्या लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट इक्वल आ रही है, नहीं आ रही है, मतलब लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। तो यहाँ पर हम लिखेंगे, यहीं लिख देती हूँ कि since limit x tending to 0 minus f of x is not equal to limit x tending to 0 plus f of x, तो since limit, uh, हाँ, since left hand limit is not equal to right hand limit, so therefore limit x tending to 0 f of x does not exist. ठीक है, समझ में आ गई बात क्लियरली क्या हुआ यहाँ पर, ठीक, चलो गुड, अच्छी बात है। सो देखो, जिन लोगों को ये क्वेश्चन समझ में आ गया है वो वीडियो को आगे बढ़ा के देख लें, जिनको नहीं आया है उन लोगों के लिए मैं एक बार और यहाँ पर एक्सप्लेन कर रही हूँ, तो ध्यान से समझें, ठीक है। बाकी जिनको आ गया है वो वीडियो को आगे बढ़ा के देख लीजिए, ठीक। सो देखें यहाँ पर ये हमारा क्वेश्चन है, ठीक। अब मान लीजिए इसी से आप डायरेक्ट लेफ्ट हैंड लिमिट और राइट हैंड लिमिट फाइंड करते, तो यहाँ पर x tending to zero minus zero plus, zero से छोटी और जीरो से बड़ी वैल्यू कहाँ से फाइंड करते आप? यहाँ तो जीरो के इक्वल है और ये बोल रहा है जीरो के इक्वल नहीं है, तो जीरो से छोटी और बड़ी वैल्यू तो मिलने का कोई सवाल नहीं था, ये जो फंक्शन हमको दिया था इससे, ठीक। फिर हमने देखा यहाँ पर आ रहा है आपका मॉडुलस, मॉडुलस आ रहा है, सो यहाँ पर हमने डेफिनेशन उठाई मॉडुलस फंक्शन की, ठीक है, Chapter 2 में आप देख सकते हैं।
सो ये मॉडुलस फंक्शन की डेफिनेशन है, इसको भी मैंने थोड़ा बहुत एक्सप्लेन कर दिया आपको कि मॉडुलस क्या करता है। पॉजिटिव को तो पॉजिटिव ही रखता है, लेकिन अगर कोई नेगेटिव वैल्यू है, मतलब कोई भी वैल्यू लेस देन जीरो है, जीरो से छोटी वैल्यू नेगेटिव ही होती है। नंबर लाइन देखी है ना, ये नंबर लाइन जीरो इस तरफ, इस तरफ सारी पॉजिटिव वैल्यू, इस तरफ सारी नेगेटिव वैल्यू। तो जीरो से जो छोटी वैल्यूज रहेंगी, यहाँ पर जो भी वैल्यूज रहेंगी जीरो से छोटी रहेंगी, मतलब नेगेटिव, और जीरो से जो बड़ी रहेंगी मतलब जीरो छोटा रहेगा उनसे, जीरो से जो भी बड़ी रहेंगी वो पॉजिटिव, ठीक। So x is less than and equal to zero लिख दिया। अगर x से छोटी वैल्यूज हैं तो वो नेगेटिव रहेंगी, अगर नेगेटिव है तो नेगेटिव को पॉजिटिव बनाने के लिए एक और माइनस देना पड़ता है। तो अगर x हमारा नेगेटिव है तो उसमें एक माइनस हमको मल्टीप्लाई करना होगा, ठीक। सो ये हो गया, और पॉजिटिव है तो कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारी होती है मॉडुलस फंक्शन की डेफिनेशन के अकॉर्डिंग। फिर हमने इसको चेंज करा इससे, कैसे, ध्यान से देखें। सबसे पहले तो यहाँ पर था x is not equal to zero. अब जब x zero के इक्वल नहीं है, अगर x zero नहीं है तो या तो वो जीरो से बड़ा होगा या छोटा होगा, कोई ना कोई तो वैल्यू होगी, या तो जीरो से बड़ी होगी या छोटी होगी, ठीक है। तो x is not equal to zero का मतलब या तो x जो है वो जीरो से बड़ा है या छोटा है। तो इसी चीज को हमने दो पार्ट में ब्रेक कर लिया, जैसा कि मैंने यहाँ पर आपको बताया था, modulus x upon x, x is greater than zero, modulus x upon x, x is less than zero. इस चीज को मैं एक बार और आपको बता दे रही हूँ, मॉडुलस x अपॉन x और मॉडुलस x अपॉन x, ठीक है। इसी चीज को एक बार और मैं आपको एक्सप्लेन कर रही हूँ, है ना। सो इस तरह से हमने क्या करा, मॉडुलस x अपॉन x को दो बार लिखा और x is greater than zero और x is less than zero के साथ अलग अलग कर लिया। बाकी ये जो चीज है इसको हमने एज इट इज छोड़ दिया, ठीक। अब इससे इसको चेंज करा तो सबसे पहले देखा x is less than zero पर मॉडुलस x क्या रहेगा। इस x से हमको कोई मतलब नहीं, मॉडुलस x की बात कर रहे हैं। x is less than zero पर डेफिनेशन पे गए, x is less than zero पर मॉडुलस x माइनस x है, तो हमने मॉडुलस हटाया, ठीक, और माइनस लगा दिया, क्लियर, ठीक। अब आगे गए और चाहें तो ये x से x कैंसिल होके ये बच रहा था माइनस वन, ठीक। चलो अब, अब इस पर आए, x is greater than zero, x is greater than zero पर मॉडुलस x की वैल्यू क्या है, x। सो इस मॉडुलस x की जगह पे आ गया x, खत्म। और चाहे तो x से x कैंसिल होके ये आ गया वन, बस। फिर हमने left hand limit right hand limit लिखी, जीरो से छोटी value x is less than zero minus one, ठीक, फिर ज़ीरो प्लस यानी राइट हैंड लिमिट ज़ीरो से बड़ी वैल्यू, तो x is greater than zero plus one, minus one plus one equal होते हैं क्या? नहीं होते, ये निगेटिव है, ये पॉजिटिव है। सो हमने लिखा कि left hand limit is not equal to right hand limit, so therefore limit does not exist, इसीलिए लिमिट एग्जिस्ट नहीं कर। ठीक, क्लियर। तो मैंने पूरी कोशिश करी कि आपको समझ में आ जाए ये क्वेश्चन, क्योंकि इसमें मॉडुलस आ गया, क्वेश्चन को हमको चेंज करना पड़ा। ठीक, सो नोट करना चाहते हैं तो वीडियो को पॉज करके आप नोट कर सकते हैं। अब हम देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26। तो नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 26, क्वेश्चन को देखें ज़रा, कुछ भी चेंज नहीं है, एक छोटा सा चेंज है, बाकी पूरा का पूरा हमारा क्वेश्चन नंबर 25 के जैसा ही है ये क्वेश्चन। ठीक है, तो 25 तो आपने समझ लिया, 26 को उतना समझाने की जरूरत नहीं है मुझे। सो यहाँ पर भी देखें वही चीज़ है, x is not equal to zero। कहने का मतलब ये है कि अगर x ज़ीरो नहीं है मतलब x या तो ज़ीरो से बड़ा है या फिर छोटा है। सो यहीं पर मैं इसको लिख रही हूँ कि x अपॉन मॉडुलस x जो है, इस कंडीशन में या तो x लेस देन ज़ीरो है, ठीक, और या फिर x ग्रेटर देन ज़ीरो है, पहली चीज़। ठीक है, बाकी zero x is equal to zero। ठीक है, ये बन गया हमारा फंक्शन, यहाँ पे एफ ऑफ एक्स। ठीक, ये हमारा फंक्शन बन गया, मैंने इसको ब्रेक कर लिया, जगह ज़्यादा ले रहा है, थोड़ा छोटा कर देते हैं इसको, यहीं पर ही लिखती हूँ, x upon modulus x, x upon modulus x और ज़ीरो। सो इस कंडीशन को हमने दो पार्ट में ब्रेक कर दिया, x upon modulus x, x upon modulus x। x अगर ज़ीरो नहीं है तो x is less than zero है या x is greater than zero और x इक्वल टू ज़ीरो पर ज़ीरो। ठीक है, ये हमारा फंक्शन है। ठीक, क्लियर। अब क्योंकि मॉडुलस आया है तो मॉडुलस के लिए मैंने आपको क्या बताया था कि x is less than zero यानी ज़ीरो से छोटी वैल्यूज के लिए मॉडुलस x होता है माइनस एक्स, और x is greater than zero यानी कि ज़ीरो से बड़ी वैल्यू के लिए मॉडुलस x होता है x। ठीक, सो x से x कैंसिल हो जाएगा तो यहाँ आ जाएगा आपका माइनस वन। ठीक है, चाहे तो मत लिखिए, डायरेक्ट हम वहीं लिख देंगे, x अपॉन माइनस एक्स ही रहने दीजिए। ठीक, चलो क्वेश्चन करते हैं। तो सबसे पहले तो हम लेफ्ट हैंड लिमिट फाइंड करेंगे, limit x tending to zero find करना, तो सबसे पहले ज़ीरो माइनस मतलब लेफ्ट हैंड लिमिट फाइंड करेंगे।
So x tending to zero minus मतलब ज़ीरो से छोटी वैल्यू, तो x is less than zero, so ये आ जाएगा limit x tending to zero minus और ये आ जाएगा आपका x upon minus x। x से x cancel हो गया तो सिर्फ बचा माइनस वन, और माइनस वन एक्स तो है नहीं तो ज़ीरो पुट अप करने का कोई सवाल ही नहीं है, तो ये आ गया माइनस वन। ठीक, अब limit x tending to zero plus की बात करते हैं, यानी कि ज़ीरो से बड़ी values, limit x tending to zero plus, zero से बड़ी, तो x is greater than zero के लिए x upon x, x से x cancel होके वन बचा, तो यहाँ आ जाएगा वन, x है ही नहीं तो वैल्यू कहाँ पुट अप करेंगे, तो ये आ गया वन। यहाँ पर भी सेम वही चीज़ है कि माइनस वन और वन आया है तो left hand limit right hand limit equal नहीं आया है, इसलिए लिमिट एग्जिस्ट नहीं करेगी। सो यहाँ पर हम लिखेंगे कि since limit x tending to zero minus f of x is not equal to limit x tending to zero plus f of x. तो since left hand limit is not equal to right hand limit, so therefore limit x tending to 0 f of x does not exist. Clear? ठीक है, तो सेम टू सेम पिछले क्वेश्चन के जैसा है वैसे ही आपको लिखना है सारी चीज़ें, जैसे मैंने क्वेश्चन नंबर 25 कराया था, तो इसमें ज़्यादा कुछ था नहीं। बाकी इस क्वेश्चन को आपको बिल्कुल वैसे ही लिखना है जैसे हमने पिछला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25 लिखा था। ठीक, सो, आज की क्लास में बस इतना ही करेंगे, बाकी के जो क्वेश्चंस हमारे रह गए हैं वो हम देखेंगे अगले वीडियो में। सो आई होप कि आज की क्लास में जो क्वेश्चन हमने करे हैं ऑब्वियसली वो नए टाइप के क्वेश्चन थे, लेकिन बात वही है कि आपको प्रैक्टिस ज़रूर करना है। अगर जिन लोगों को समझ में आ गया है उन लोगों को भी इन क्वेश्चंस को फिर से एक बार ट्राई करना है और खुद से करके देखना है, क्योंकि जब तक आप खुद से नहीं करेंगे तब तक वो बात नहीं आती। ठीक है, कई बार क्या होता है देखने पे हमको लगता है कि हमको समझ में आ गया है अब हम कर लेंगे, लेकिन जब आप खुद करते हैं तो आपको खुद पता चलता है कि हाँ कहाँ पर हमको चीज़ें समझ में नहीं आ रही हैं, कहाँ पर हम अटक रहे हैं। ठीक है, तो प्रैक्टिस ज़रूर करना है, कोई भी क्वेश्चंस को छोड़ना नहीं है, सब तरह के क्वेश्चंस को करना है। ठीक है, तो चलिए फिर बाकी के जो क्वेश्चंस हैं वो हम देखेंगे अगले वीडियो में। सो आई होप कि आज की क्लास में जो क्वेश्चन हमने किए वो आपको अच्छी तरीके से समझ में आए होंगे, वीडियो भी पसंद आया होगा। और अगर वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को एक लाइक ज़रूर करिए। इसके अलावा अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी तरह के और वीडियोस के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। चलिए फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय एंड थैंक यू।